जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका वीकली करंट अफेयर्स में। इस वीडियो में हम 21 जुलाई से 27 जुलाई तक के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स डिस्कस करेंगे। तो देखिए, बिहार स्टेट कैबिनेट के द्वारा एक प्लान अप्रूव किया गया है और इस प्लान के तहत जो सोन रिवर का पानी है वो बिहार के औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट, डेहरी ऑन सोन और सासाराम डिस्ट्रिक्ट में जो है ट्रांसफ़र किया जाएगा। तो जो सोन रिवर का पानी है उसको पीने लायक बना के क्लीन करके जो है औरंगाबाद, डेहरी ऑन सोन और सासाराम डिस्ट्रिक्ट में सप्लाई किया जाएगा। इसके अलावा बिहार के स्टेट कैबिनेट के द्वारा जो है स्पोर्ट डिपार्टमेंट में कुछ पोस्ट को अप्रूव किया गया है। 382 नए पोस्ट जो है वो अप्रूव किए गए हैं स्पोर्ट डिपार्टमेंट में और इसके अंतर्गत 301 पोस्ट जो है वो स्टेट स्पोर्ट अथॉरिटी के लिए है और इसमें से 81 पोस्ट जो है वो स्टेट स्पोर्ट एकेडमी की है राजगीर नालंदा के लिए। तो टोटल 382 पोस्ट जो है वो अप्रूव किया गया है। इसके अलावा गया और मोतिहारी के बाद अब जो विक्रमशिला यूनिवर्सिटी है ये बिहार की थर्ड सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो है बन गई है। तो स्टेट कैबिनेट ने डिक्लेयर किया है कि विक्रमशिला यूनिवर्सिटी जो है वो बिहार की थर्ड सेंट्रल यूनिवर्सिटी होगी। तो विक्रमशिला यूनिवर्सिटी जो है इसके लिए लगभग 205 एकड़ की जो ज़मीन है वो विक्रमशिला यूनिवर्सिटी रुइंस के पास ही ली गई है और इसके डेवलपमेंट के लिए गवर्नमेंट ने 87 करोड़ रुपीस सैंक्शन किए हैं। बात करते हैं विक्रमशिला यूनिवर्सिटी के बैकग्राउंड की। तो देखिए, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी जो है वो प्रेजेंट टाइम में भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में है बिहार के, और ये बनवाया गया था पाल वंश के रूलर धर्मपाल के द्वारा। तो धर्मपाल ने जो है विक्रमशिला यूनिवर्सिटी की स्थापना की थी और इनके पिता थे गोपाल, और गोपाल जो हैं वो पाल वंश के फाउंडर भी हैं और गोपाल ने स्थापना किया था उदंतपुरी यूनिवर्सिटी की। तो इसे आप समझ सकते हैं कि पाला रूलर्स के लिए एजुकेशन जो है वो कितना इंपॉर्टेंट था। और 1203 एडी में मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी के द्वारा जो है इस यूनिवर्सिटी को डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। अगली न्यूज़ है बिहार पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के बारे में। तो देखिए, बिहार के पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने डिसाइड किया है कि एक इंडोर एयर पोल्यूशन जो है वो स्टडी कंडक्ट किया जाएगा पटना में, और इसका जो मेन पर्पज़ है वो ये है कि घर के अंदर पोल्यूशन का क्या इफेक्ट होता है उसको स्टडी करना। और पटना में स्टडी कंडक्ट करने के बाद बिहार के डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स में ये स्टडी जो है कंडक्ट किया जाएगा, जैसे गया और मुजफ्फरपुर। और इस स्टडी में जो आईआईटी तिरुपति है वो हेल्प कर रहा है बिहार पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की। और इस स्टडी का जो मेन फोकस है वो पीएम 2.5 और पीएम 10 है, यानी जो पार्टिकुलेट मैटर 2.5 है और पार्टिकुलेट मैटर 10। तो ये मेन फोकस है इस स्टडी का। इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड का क्या इफेक्ट होता है हाउसेस के अंदर, तो उनके उसका जो इम्पैक्ट है उसकी स्टडी की जाएगी। और इंडोर एयर पोल्यूशन स्टडी करने वाला बिहार जो है इंडिया का पहला स्टेट है। अगली न्यूज़ है वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी के 46 सेशन के बारे में। देखिए, recently prime minister Narendra Modi ने अनाउंस किया कि इंडिया जो है वो कंट्रीब्यूट करेगा one million dollar UNESCO world heritage site centres को, और ये पैसे जो हैं वो खर्च किए जाएंगे कंबोडिया में अंकोर वट को कंजर्व करने के लिए, वियतनाम में जो चेम टेम्पल है उसको कंजर्व करने के लिए, और म्यांमार में है बगन स्तूप। तो खासकर जो फोकस है वो साउथ कंट्रीज़ पे है। तो इंडिया जो है वो वन मिलियन डॉलर डोनेट करेगा यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर को। और इस कंट्रीब्यूशन का मेन एम ये है कि जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं उनको कंजर्व किया जाए, एक टेक्निकल असिस्टेंट प्रोवाइड किया जाए और कैपेसिटी बिल्डिंग किया जाए। और ये वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी की फोर्टी मीटिंग थी और इसको पहली बार जो है इंडिया ने होस्ट किया और ये 21 July से 31 July के बीच में जो है भारत मंडप नई दिल्ली में जो है कंडक्ट किया जा रहा है। तो देखिए इंडिया जो है वो वर्ल्ड हेरिटेज प्रॉपर्टीज़ के मामले में छठे पोजीशन पे आ गया है ग्लोबली। तो अभी तक इंडिया की 42 साइट्स थी यूनेस्को की लिस्ट में और फोर्टी थर्ड एंट्री मिली है मोइडम्स को। मोइडम्स जो होते हैं वो माउंट बरियल सिस्टम है अहोम डायनेस्टी के। तो जैसे अहोम डायनेस्टी में जब कोई एक्सपायर कर जाता था तो उसी के ऊपर जो है ये माउंट बनाया जाता था। तो इन्हीं माउंट्स को हम बोलते हैं मोइडम्स। तो इसको जो है फोर्टी थर्ड एंट्री मिली है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के लिस्ट में। तो असम से एंट्री पाने वाली ये तीसरी साइट है। इसके पहले काजीरंगा नेशनल पार्क और मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को भी एंट्री मिली है। तो देखिए दोस्तों, काजीरंगा नेशनल पार्क और मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये न्यूज़ में है, तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। वीडियो देखने के बाद इन दोनों को जो है देखिएगा कि इनकी लोकेशन कहाँ पे है, कौन सी नदी जो है इनके आसपास से क्रॉस करती है, इसके अलावा कौन से फ्लोरा और फौना जो है वो यहाँ पे पाए जाते हैं। तो इसको एक बार आप देख लीजिएगा। इस मीटिंग की जो टैगलाइन थी वो थी शह नौ यशः, यानी कि मे यो ग्लोरी ग्लो, और ये लाइन लिया गया है तैत्तिरीय उपनिषद से। बात करते हैं इसके बैकग्राउंड की। तो देखिए इंडिया को इलेक्ट किया गया था फोर्टी थर्ड जनरल असेंबली में 2021 में जो है इंडिया को इलेक्ट किया गया था चार साल के लिए, और ये इंडिया का जो है चौथा टर्म है। तो अभी तक इंडिया की 42 प्रॉपर्टीज़ थी इस लिस्ट में, जिसमें से 34 जो है वो कल्चरल साइट्स थी, सात नेचुरल और एक जो है वो मिक्स हेरिटेज साइट थी। तो 10 साल में इंडिया की 12 साइट्स को इस लिस्ट में दर्जा मिला है। और पिछले साल जो है वेस्ट बंगाल के शांति निकेतन के इंस्क्रिप्शंस को दर्जा दिया गया था। इसके अलावा कर्नाटका के सैक्रेड इंसेम्बल्स थे होयसलास के, इनको जो है इसमें इंक्लूड किया गया था। और पिछले साल का जो सेशन था वो सऊदी अरब के रियाद में जो है कंक्लूड किया गया। नेक्स्ट न्यूज़ है एरिसेल के प्रोडक्शन के बारे में। तो देखिए एरिसेल का जो प्रोडक्शन है वो बेगूसराय में स्टार्ट होने वाला है। तो इंडस्ट्री मिनिस्टर नीतीश मिश्रा जी के द्वारा जो है कहा गया है कि बेगूसराय में जो एरिसेल का प्रोडक्शन है वो स्टार्ट किया जाएगा। और इनके द्वारा अपील किया गया है कि बिहार के टेक्सटाइल इंडस्ट्री में जो है इन्वेस्टर जो है वो इन्वेस्ट करें। तो भागलपुर में ये सिल्क बिजनेस है ये बहुत टाइम पहले से चला आ रहा है, तो इसको फर्दर प्रमोट करने के लिए जो है ये गवर्नमेंट के द्वारा स्टार्ट किया गया है। और इसी के अंतर्गत जो सेंट्रल सिल्क बोर्ड है इसके द्वारा 10 करोड़ रुपए जो है वो सैंक्शन किए गए हैं। और बिहार के पास एडवांटेज ये है कि बिहार के पास जो है रॉ मटेरियल अवेलेबल है, साथ ही साथ स्किल्ड वर्कर्स भी अवेलेबल हैं बिहार के पास। तो अब बस जो है इन्वेस्टर्स की ज़रूरत है और जिसकी वजह से जो बिहार का टेक्सटाइल इंडस्ट्री है वो डेवलप करेगा। नेक्स्ट न्यूज़ है कि बिहार ने जो डिमांड किया था स्पेशल कैटेगरी स्टेटस का, उसको रिजेक्ट कर दिया गया है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बिहार के इस डिमांड को रिजेक्ट कर दिया है और कहा है कि अब कोई भी स्टेट जो है वो स्पेशल स्टेटस के लिए एलिजिबल नहीं है। तो देखिए जो इंटर मिनिस्ट्रियल ग्रुप की रिपोर्ट थी इसका कहना था कि जो बिहार है वो एनडीसी की क्राइटेरिया को मीट नहीं करता है, यानी स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स के लिए जो एक क्राइटेरिया डिसाइडेड है उस क्राइटेरिया को बिहार मीट नहीं करता है। तो क्राइटेरिया देखने से पहले हम बात करते हैं कि स्पेशल कैटेगरी स्टेटस क्या है। देखिए हमारे संविधान में कहीं भी मेंशन नहीं है स्पेशल कैटेगरी स्टेटस जो है, इसको कहीं भी कोई प्रोविज़न नहीं दिया हुआ है।
ठीक है, कहीं भी इसको क्लासीफाई नहीं किया गया है, लेकिन इसको जो है रिकमेंड किया गया था फिफ्थ फाइनेंस कमीशन के द्वारा। ठीक है, 1969 में जो पांचवा फाइनेंस कमीशन था उसके द्वारा रिकमेंड किया गया था और प्रोविजंस दिए गए थे कि एक स्टेट को कैसे हम इंक्लूड कर सकते हैं स्पेशल कैटेगरी स्टेटस में। तो स्पेशल कैटेगरी का जो पहला स्टेटस है वो प्रोवाइड किया गया था 1969 में जम्मू कश्मीर को, आसाम को और नागालैंड को। और इसके बाद धीरे धीरे इसमें कई स्टेट्स और आए, जैसे आसाम, नागालैंड, हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, सिक्किम, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, उत्तराखंड और तेलंगाना। इन सभी को भी जो है स्पेशल स्टेटस दिया जा चुका है। और तेलंगाना जो है वो सबसे लास्ट स्टेट था जिसको स्पेशल स्टेटस का जो है दर्जा दिया गया था। लेकिन फोर्टीन फाइनेंस कमीशन के द्वारा जो है इस स्पेशल कैटेगरी का जो स्टेटस है वो कई स्टेट से हटा लिया गया। तो अभी फ़िलहाल में आप देखेंगे तो सिर्फ जम्मू कश्मीर के पास है। तो अभी फ़िलहाल में जो ये स्टेटस है वो जम्मू कश्मीर के पास है, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय। सिर्फ इन्हीं स्टेट्स के पास जो है स्पेशल कैटेगरी का स्टेटस अभी है। और बाकी के जो स्टेट्स का स्पेशल स्टेटस था उसको फोर्टीन फाइनेंस कमीशन के द्वारा जो है ख़त्म कर दिया गया। बात करें क्या क्राइटेरिया है इसका, देखिए पहला तो यह है कि वहाँ पे हिली टेरेन होना चाहिए, पॉपुलेशन डेंसिटी जो है वो कम होनी चाहिए और मेजर जो शेयर होना चाहिए पॉपुलेशन का वो ट्राइबल पॉपुलेशन का शेयर होना चाहिए। इसके अलावा जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उससे बॉर्डर शेयर होना चाहिए और इकोनॉमिक बेसिस पे और इंफ्रास्ट्रक्चर के बेसिस पे जो है वो स्टेट बैकवर्ड होना चाहिए। इसके अलावा जो स्टेट के फाइनेंसेस हैं वो उतने सफिशियंट अमाउंट में नहीं हैं, तभी जो स्टेट है उसको स्पेशल स्टेटस का दर्जा दिया जाएगा। बात करें क्या बेनिफिट होता है इस स्टेटस का, तो देखिए जो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम्स होती हैं उसमें जो सेंटर है वो 90% पैसा जो है खुद पे करता है और बाकी के स्टेट्स के लिए आप देखेंगे तो 60 से 75% पैसे पे किए जाते हैं। वहीं जिस स्टेट को स्पेशल स्टेटस प्रोवाइड हो चुका है उसके लिए जो है सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स में 90% पैसा गवर्नमेंट इन्वेस्ट करती है और एक फाइनेंशियल ईयर में उस स्टेट के द्वारा जो पैसा यूज़ नहीं किया जाता यानी जो पैसा स्पेंड नहीं किया जाता है वो जो है बाद में कैरी फॉरवर्ड हो जाता है। इसके अलावा कई कंसेशन दिए जाते हैं इनकम टैक्स में, कॉर्पोरेट टैक्स में, एक्साइज और कस्टम ड्यूटीज़ में। इसके अलावा जो सेंट्रल का बजट होता है उसमें से 30% होता है स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स के लिए। नेक्स्ट बात करते हैं उड़ान स्कीम के बारे में। तो देखिए उड़ान स्कीम जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की एक स्कीम है। तो अब इसके अंतर्गत बिहार के कई डिस्ट्रिक्ट्स आएंगे जहाँ से जो फ्लाइट की सर्विस है वो स्टार्ट किया जाएगा। तो सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, इनके द्वारा कहा गया कि जो फ्लाइट की सर्विस है वो स्टार्ट होगी वीरपुर से, सहरसा, भागलपुर, मुंगेर, मुजफ्फरपुर, वाल्मीकि नगर, मोतिहारी, रक्सौल, मधुबनी और छपरा से। और इसके लिए जो बिट्स हैं वो रिसीव हो चुके हैं उड़ान 5.2 स्कीम के अंतर्गत। और अभी स्टार्टिंग में केवल छोटे प्लेन्स ही यहाँ से शुरू होंगे, ठीक है, 20 सीटर्स या उससे कम की जो कैपेसिटी है उन प्लेन्स की, तो ऐसे प्लेन्स यहाँ से अभी स्टार्ट किए जाएंगे। तो जो उड़ान स्कीम है उसका मेन एम ये है कि जो कॉमन पीपल हैं उनके लिए फ़्लाइट का जो टिकट है वो अफोर्डेबल प्राइस में हो। नेक्स्ट न्यूज़ है बिहार के फिल्म प्रमोशन पॉलिसी के बारे में। देखिए बिहार की सरकार ने अप्रूव किया है बिहार का पहला फिल्म प्रमोशन पॉलिसी।
और इसके तहत बिहार जो है चार करोड़ रुपए जो है ग्रांट देगी ऐसे फिल्म को जिनकी 75 परसेंट शूटिंग जो है बिहार में अगर होती है। बाकी स्टेट्स में जो मैक्सिमम ग्रांट है वो सिर्फ 2.5 करोड़ है, लेकिन बिहार ने जो है 4 करोड़ अनाउंस किया है। और जो फिल्म है अगर वो रीजनल लैंग्वेज में बनाई जाती है तो उसका कॉस्ट का 50 परसेंट जो है वो कवर करेगी बिहार सरकार। और इसका मेन ऑब्जेक्टिव है कि फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड किया जाए जो बिहार के मूवी मेकर्स हैं उनको। तो ये डिसीजन लिया गया था बिहार के कैबिनेट मीटिंग में और इस पॉलिसी को प्रपोज किया गया था बिहार के art and culture and youth department के द्वारा। तो रीजनल फिल्म्स के अंतर्गत वो फिल्म जो भोजपुरी, मैथिली, मगही, अंगिका और बज्जिका में बनेंगी उनको ये जो फाइनेंशियल हेल्प है वो प्रोवाइड किया जाएगा। इसके अलावा टीवी सीरियल और ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के लिए भी ये ग्रांट जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा। और अगर स्टेट के ऊपर कोई मूवी बनती है तो उसके लिए वन करोड़ और थ्री करोड़ का जो ग्रांट है वो दिया जाएगा और स्पेशल ग्रांट दिया जाएगा अगर फिल्म जो है वो बिहार पे बेस्ड है। इसके अलावा अगर बिहार स्टेट के आर्टिस्ट उसमें काम करते हैं तो इंसेंटिव भी गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी। तो इसके अंतर्गत जो मैक्सिमम ग्रांट है वो 25 लाख रुपए का होगा तीन लोकल आर्टिस्ट के लिए जो कि मेजर लेवल के होने चाहिए, और 10 लाख रुपए दिए जाएंगे पाँच आर्टिस्ट को जो कि सेकेंडरी लेवल के होंगे। और अगर जो फिल्म है वो इंटरनेशनली रिलीज़ की जाती है तो एक तरह से फाइनेंशियल असिस्टेंस 40 लाख रुपए का जो है सरकार प्रोवाइड करेगी। अगली न्यूज़ है फैमिली कंजप्शन एक्सपेंडिचर सर्वे के बारे में। तो देखिए इस सर्वे के अंतर्गत कहा गया कि फूड और ड्रिंक के अलावा बिहार की जो अर्बन पॉपुलेशन है, यानी जो पॉपुलेशन शहर में रहती है, उनके द्वारा ज़्यादा पैसा जो है वो एनर्जी और लाइट पे खर्च किया जाता है। और ये रिपोर्ट रिलीज़ किया नेशनल सैम्पल सर्वे ऑफिस जो कि ministry of statistics and programme implementation के अंदर आता है। और इसके अंतर्गत कहा गया कि तेरह परसेंट जो पैसा है अर्बन पॉपुलेशन का वो एनर्जी और लाइट पे खर्च किया जाता है। हेल्थ पे 11 परसेंट, एंटरटेनमेंट पे 11.8 परसेंट, एजुकेशन पे 10.4 परसेंट, ड्यूरेबल गुड्स पे 12.3 परसेंट। इसके अलावा कहा गया कि एनर्जी और इलेक्ट्रिसिटी पे जो गांव हैं वो 14 परसेंट खर्च करते हैं, वहीं जो अर्बन पॉपुलेशन है वो 13 परसेंट खर्च करती है। और हेल्थ सेक्टर पे गांव 13.7 परसेंट और शहर जो है 11 परसेंट, और एंटरटेनमेंट में गांव 13.2 परसेंट है और जो शहर हैं वो 11.8 परसेंट जो है स्पेंड करते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है क्लाइमेट फाइनेंस एक्शन फंड के बारे में। तो रिसेंटली अजरबैजान के द्वारा जो है ये लॉन्च किया गया है क्लाइमेट फाइनेंस एक्शन फंड। तो देखिए जो कॉप 29 मीटिंग होने वाली है वो ग्यारह नवंबर से 22 नवंबर के बीच में होगी बाकू में। ठीक है, बाकू जो है वो अजरबैजान में पड़ता है। तो इसी को देखते हुए जो है क्लाइमेट फाइनेंस एक्शन फंड जो है अजरबैजान ने लॉन्च किया है। तो इस फंड में जो है पैसे रेस किए जाएंगे। तो ऐसी कंट्रीज़ जो फॉसिल फ्यूल प्रोड्यूस करती हैं तो इन कंट्रीज़ के द्वारा जो है एक तरह का जो अमाउंट है वो इसमें जो है पे किया जाएगा। और इस फंड का मेन एम ये है कि जो ग्रीन प्रोजेक्ट हैं उनको सपोर्ट प्रोवाइड किया जाए इन डेवलपिंग कंट्रीज़। तो डेवलपिंग कंट्रीज़ में जो भी ग्रीन प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए गए हैं उनको जो है सपोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा इस फंड के थ्रू। तो याद रखिएगा कॉप ट्वेंटी नाइन की जो मीटिंग होगी वो नवंबर में होगी और बाकू अजरबैजान में जो है कंडक्ट किया जाएगा इसको।
अगली न्यूज़ है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के रिपोर्ट के बारे में। तो रिसेंटली जो है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने जो है एक रिपोर्ट रिलीज़ किया है on global forest gain and conservation efforts, और इसके अंतर्गत कहा गया कि इंडिया ने two lakh sixty six thousand hectare forest जो है वो गेन किया है बिटवीन 2010 से लेके 2020 के बीच में। और टॉप टेन कंट्रीज़ में इंडिया की जो रैंक है वो थर्ड रैंक है। तो पहले स्थान पे चाइना है, दूसरे पे ऑस्ट्रेलिया और तीसरे पे है इंडिया। इसके अलावा इस टॉप टेन की लिस्ट में Chile, Vietnam, Turkey, USA, France, Italy और रोमानिया शामिल है। बात करते हैं डिफॉरेस्टेशन के रिडक्शन की। तो इंडोनेशिया में 8.4 परसेंट का डिक्लाइन देखने को मिला है 2021 से 22 के बीच में। वहीं ब्राज़ील का जो अमेजॉन फॉरेस्ट है इसमें 50 परसेंट का रिडक्शन हुआ है और टोटल जो मैंग्रोव लॉस है उसमें 23 परसेंट का डिक्रीज देखने को मिला है ग्लोबल लेवल पे। यानी 2000 से 2020 के बीच में 23 परसेंट जो है डिक्रीज हुआ है इन ग्लोबल मैंग्रोव लॉस। अगली न्यूज़ है वर्ल्ड स्पेस अवार्ड के बारे में। तो देखिए रिसेंटली इसरो के चंद्रयान थ्री टीम को जो है ये प्रेस्टिजियस अवार्ड दिया गया है और ये अवार्ड दिया गया है इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉटिकल फेडरेशन के द्वारा। तो वर्ल्ड स्पेस अवार्ड जो है वो दिया जाता है ग्लोबल स्पेस एक्टिविटीज़ में एक एक्सेप्शनल इम्पैक्ट क्रिएट करने के लिए। तो 23 अगस्त 2023 को इंडिया जो है वो चौथी कंट्री बन गई थी सक्सेसफुली लैंड करने वाली मून के सदर्न साइड पे, और इसके पहले सिर्फ यूएसए, रशिया और चाइना ने जो है ऐसा किया था। इसके अलावा आईआईटी बॉम्बे को चंद्रयान थ्री अवार्ड दिया गया था और ये अवार्ड दिया था Indian National Space Promotion and Authorisation Centre और इंडियन स्पेस एसोसिएशन के द्वारा। तो आईआईटी बॉम्बे जो है वो चंद्रयान थ्री अवार्ड का विनर है। नेक्स्ट न्यूज़ है about Central Road Research Institute. तो देखिए recently seventy third foundation day मनाया गया है सी एस I R का, और सेंट्रल रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो नई दिल्ली में स्थित है और इसका जो मेन पर्पज़ है वो साइंटिफिक इनोवेशन को प्रमोट करना, इसके अलावा जो नेक्स्ट जनरेशन के साइंटिस्ट हैं उनको इंस्पायर करना in road transport and research. और इस फाउंडेशन डे में डिफरेंट स्कूल्स के लगभग 200 बच्चों के द्वारा जो है पार्टिसिपेट किया गया है अंडर सी एस आई आर जिज्ञासा स्कीम। तो सी एस आई आर जिज्ञासा स्कीम के अंतर्गत डिफरेंट स्कूल्स के 200 चिल्ड्रन ने जो है पार्टिसिपेट किया है इसमें। तो सी एस आई आर जो है वो एक प्रीमियर नेशनल लेबोरेटरी है जो कि रिसर्च और डेवलपमेंट कैरी आउट करती है। इसके अलावा रोड और रनवेज के डिज़ाइन और कंस्ट्रक्शन में भी हेल्प करती है और इंडिया के बाहर भी ये अदर ऑर्गेनाइजेशंस को टेक्निकल और कंसल्टिंग सर्विसेज प्रोवाइड करती है। इसकी स्थापना 1952 में की गई थी और इसके प्रेसिडेंट हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और इसके डायरेक्टर हैं नालाथाम्बी कलासेल्वी और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। नेक्स्ट न्यूज़ है चांदीपुरा वायरस के बारे में। तो देखिए पहली कंफर्म डेथ देखने को मिली है चांदीपुरा वायरस से और ये इंसिडेंट देखा गया है गुजरात में और इसका विक्टिम जो है वो एक चार साल का बच्चा है और इसका कंफर्मेशन जो है वो पुणे के नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी के द्वारा दिया गया है। तो दो हफ्ते के अंदर लगभग चौदह डेथ जो है वो इस वायरस की वजह से देखने को मिली है। इसके अलावा छब्बीस लोग अभी जो है अभी अंडर ऑब्जर्वेशन है। देखिए चांदीपुरा वायरस जो है वो रैबोडोवायरी फैमिली का एक वायरस है और ये जो है ट्रांसफ़र होता है, ट्रांसमिट होता है सैंड फ्लाइज और मॉस्किटो की वजह से, क्योंकि सैंड फ्लाइज और जो मॉस्किटो हैं वो अपने सलाइवरी ग्लैंड में इस वायरस को कैरी करते हैं। और उसके बाद जब वो मॉस्किटो किसी भी ह्यूमन को बाइट करेगा तो जो ये वायरस है वो बॉडी में ट्रांसफ़र हो जाएगा और ये वायरस जो है वो ह्यूमन के सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे अटैक करता है। इसके अलावा ये इंसेफ्लाइटिस भी कॉज करता है। बात करें सिम्टम्स की तो acute fever, body aches, headache और जब ये रैपिड प्रोग्रेस करता है तो इंसेफ्लाइटिस भी कॉज करता है। इसके अलावा रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस यानी सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, ब्लीडिंग टेंडेंसीज और एनीमिया भी ये दिखाता है, शो करता है इसका सिम्टम। और इस वायरस की जो फैटलिटी रेट है वो है 58% और इसकी जो मोर्टेलिटी रेट है वो बहुत ही ज़्यादा है, यानी 24 से 48 घंटे के अंदर अंदर ये जो है डेथ कॉज कर सकता है। अगली न्यूज़ है जेनटेक के बारे में। तो रिसेंटली जेनटेक ने जो है चार नए एंटी ड्रोन प्रोडक्ट जो है वो लॉन्च किए हैं। तो जेन टेक्नोलॉजी जो है इसकी सब्सिडरी है ए आई ट्यूरिंग टेक्नोलॉजीज़। तो इनके द्वारा जो है चार नए एंटी ड्रोन प्रोडक्ट जो है वो लॉन्च किए गए हैं पुणे इंडिया में, जिसमें से पहला है हॉकाई। तो ये एक एंटी ड्रोन सिस्टम है, इसमें कैमराज लगे हुए हैं और मल्टीपल सेंसर्स लगे हुए हैं और ये एक ऑल वेदर ड्रोन है जो कि लगभग 15 किलोमीटर तक ट्रैक कर सकता है। उसके बाद सेकंड है बारबरिक, जो कि world lightest remote control weapon station है। उसके बाद है प्रहस्त, और प्रहस्त जो है वो लाइडार सेंसर का यूज़ करता है। इसके अलावा जो एक तरह की मैपिंग है, थ्री डी ट्रेन मैपिंग, वो ये कर सकता है रियल टाइम में। उसके बाद है स्थिर स्टैप 640। इसके बाद है स्थिर स्टैप 640। और ये जो है एक intelligent fibre optic gyro stabilise system है और इसका जो यूज़ है वो वेपन माउंट्स वगैरह के लिए किया जा सकता है। तो इन ड्रोन्स की वजह से जो टैक्टिकल सुपीरियॉरिटी है डिफेंस फोर्सेस की वो इंक्रीज़ होगी और जो ऑपरेशन में एफिशिएंसी है वो बढ़ेगी। अगली न्यूज़ है कॉस्पर हैरी मैसे अवार्ड के बारे में। तो रिसेंटली ये अवार्ड जो है वो प्रहलाद चंद्र अग्रवाल जी को दिया गया है और ये अवार्ड इनको दिया गया फोर्टी फिफ्थ कॉस्पर साइंटिफिक असेंबली में, जो कि बुसान साउथ कोरिया में जो है कंडक्ट किया गया। और ये पहले इंडियन हैं जिनको ये अवार्ड जो है दिया गया है इन स्पेस रिसर्च। तो स्पेस रिसर्च के लिए जो है ये अवार्ड इनको दिया गया है और इनके ऑनर में जो है एक प्लानट का नाम भी रखा गया है और प्लानट का नाम है two double zero six four Prahlad Agarwal. तो ये अवार्ड इनको एस्ट्रोसैट प्रोजेक्ट के लिए मिला है, जो कि इंडिया का पहला multi wavelength space telescope project था, जिसको 28 सितंबर 2015 को लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट न्यूज़ है यूविन पोर्टल के बारे में। तो रिसेंटली गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है एक नया ऑनलाइन वैक्सीनेशन पोर्टल और ये होगा चाइल्डहुड वैक्सीनेशन के लिए। तो जैसे कोविड के टाइम में कोविन पोर्टल लॉन्च किया गया था, तो उसी तरीके से चाइल्डहुड वैक्सीनेशन के लिए यूविन पोर्टल लॉन्च किया गया है। और इसका मेन एम ये है कि एक तरह की जो इलेक्ट्रॉनिक रजिस्ट्री है वो हो सके कि कितने लोग को जो वैक्सीनेशन है वो लग चुकी है। और यूविन जो है वो पार्ट है यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम का, जो कि reproductive and child health programme के अंतर्गत आता है और ये जो है वो नेशनल हेल्थ मिशन के अंतर्गत आता है। तो नेक्स्ट न्यूज़ है अभिनव बिंद्रा के बारे में। तो इनको जो है ओलंपिक ऑर्डर का जो है प्रेस्टिजियस अवार्ड जो है वो दिया जाएगा।
और ये अवार्ड दिया जाएगा आईओसी के 142nd सेशन में, जो कि पेरिस में कंडक्ट किया जाएगा 10 अगस्त को। तो ये अवार्ड जो है ओलंपिक में आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशंस को देखते हुए दिया जाता है और ये अवार्ड प्रेजेंट किया जाता है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा। तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की स्थापना 1975 में हुई थी और ये अवार्ड जो है आईओसी मेंबर्स को, एथलीट्स को, इसके अलावा जो अदर कंट्रीब्यूटर्स हैं ओलंपिक गेम्स में उनको दिया जाता है। बात करें अभिनव बिंद्रा के अचीवमेंट्स के बारे में, तो अभिनव बिंद्रा ने 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में 2008 के जो बीजिंग ओलंपिक्स थे उसमें गोल्ड मेडल जीता था इन्होंने। इसके अलावा वर्ल्ड चैंपियनशिप में 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में जो है इनके द्वारा गोल्ड मेडल जीता गया था। और कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड मेडल जीता इन्होंने 2002 में, 2006 में, 2010 में। इसके अलावा 2014 में भी इनके द्वारा जो है इंडिविजुअल गोल्ड मेडल जीता गया था। अगली न्यूज़ है पीएम स्वनिधि स्कीम्स के बारे में। तो ये स्कीम जो है वो स्ट्रीट वेंडर्स को एम्पावर करने के लिए लॉन्च किया गया था। तो इसके तहत जो है कोलेटरल फ्री लोन प्रोवाइड किया जाता है जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनको। तो इसके अंतर्गत लगभग फिफ्टी थाउजेंड तक का लोन जो है वो बिना किसी कोलेटरल के प्रोवाइड किया जाता है। और इस स्कीम को अनाउंस किया था union housing and urban affair ministry ने। तो इस स्कीम के अंतर्गत कहा गया कि मध्य प्रदेश जो है वो बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट्स बन गया है इस स्कीम के लिए और सेकेंड पोजीशन हासिल किया है आसाम ने। तो इस स्कीम को इम्प्लीमेंट करने के लिए बेस्ट स्टेट जो है वो एमपी है, मध्य प्रदेश, और सेकेंड पोजीशन आसाम की है। अगली न्यूज़ है फीफा रैंकिंग के बारे में। तो रिसेंटली इंडियन फुटबॉल टीम ने जो है वन ट्वेंटी फोर्थ स्पॉट हासिल किया है फीफा रैंकिंग में और पिछले साल जो है 99 रैंक थी और इस साल डिक्लाइन देखने को मिला है रैंक में। बात करें किसने टॉप किया है तो अर्जेंटीना जो है वो फीफा रैंकिंग में नंबर वन पे है। वहीं फ्रांस ने अपना सेकंड स्पॉट मेंटेन किया है। स्पेन जो है वो फाइव प्लेसेस गेन किया है और थर्ड रैंक पे आया है। उसके बाद इंग्लैंड जो है वो फोर्थ पोजीशन पे है और ब्राज़ील जो है वो फिफ्थ पोजीशन पे है। और फीफा का फुल फॉर्म है federation international de football association. इसके प्रेसिडेंट हैं गोवानी विंसेंजो इन्फेंटिनो। इसका जो हेडक्वार्टर है वो ज्यूरिस स्विट्ज़रलैंड में है और इसको 21 मई 1904 को इस्टेब्लिश किया गया था। आइए अब कुछ शॉर्ट न्यूज़ डिस्कस करते हैं। तो केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि बेंगलुरु में है, इसका ऑफिशियल एंथम जो है वो लॉन्च किया गया है, जो कि कन्नड़ और इंग्लिश ट्रैक का एक मिक्सचर है और इसको कंपोज किया है three time Grammy award winner Ricky Kej ने। नेक्स्ट है union minister of coal and mines Shri G Kishan Reddy के द्वारा जो है इनॉग्रेट किया गया है नेशनल लैंडस्लाइड फोरकास्टिंग सेंटर और इसका इनॉग्रेशन किया गया है सॉल्ट लेक सिटी कोलकाता में। और इनके द्वारा जो है भू संकेत वेब पोर्टल लॉन्च किया गया और भू संकलन मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया गया। नेक्स्ट है फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी हैं विनय मोहन क्वात्रा, इनको अपॉइंट किया गया है next ambassador of the India to the US.
नेक्स्ट है संजीव कृष्णा को जो है री इलेक्ट किया गया है सेकेंड टर्म के लिए as the chairperson of PWC India. इसके बाद नेक्स्ट न्यूज़ है कि बिहार के असेंबली के स्पीकर नंद किशोर यादव के द्वारा एक किताब रिलीज़ किया गया जिसका नाम है सदस्य परिचय, और इस किताब में बिहार असेंबली के 243 मेंबर्स के बारे में ब्रीफ बायोग्राफी जो है वो दी हुई है। नेक्स्ट है कि राबड़ी देवी जो हैं वो बन गई हैं leader of opposition in Bihar legislative council. अगली न्यूज़ है हॉर्टिकल्चर साइंसेस के फील्ड में Indian Institute of Spices Research को जो है बेस्ट टेक्नोलॉजी का अवार्ड दिया गया है। Union agriculture and farmer welfare minister हैं शिवराज सिंह चौहान, इनके द्वारा ये अवार्ड जो है प्रेजेंट किया गया during the ninety six foundation day. Next news है कि रामचरण जो सुपरस्टार हैं इनको इनवाइट किया गया है Indian film festival of Melbourne ने, तो इस फेस्टिवल में इनको एज ए गेस्ट जो है इनवाइट किया गया है। नेक्स्ट न्यूज़ है यूरो स्पोर्ट इंडिया के द्वारा इंडियन क्रिकेटर शिखर धवन को जो है ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है मोटो जीपी का। इसके बाद नेक्स्ट है स्पेन के मनोलो मार्क्वेज हैं, ये नए कोच बनाए गए हैं इंडियन फुटबॉल टीम के। नेक्स्ट है कि यूनियन कोल और माइंस मिनिस्टर जी किशन रेड्डी के द्वारा लॉन्च किया गया मिनरल एक्सप्लोरेशन हैकथॉन और नेशनल डीएमएफ पोर्टल, और ये लॉन्च किया गया है हैदराबाद में। इसके बाद नेक्स्ट है कि मेघालय जो है वो सेकेंड स्टेट बन चुका है जो अपना खुद का ओटीटी प्लेटफॉर्म जो है वो लॉन्च किया है और इसका नाम है हेलो मेघालय। कमेंट में बताइएगा कि पहला ओटीटी प्लेटफॉर्म जो है किस स्टेट ने अपना लॉन्च किया था। नेक्स्ट न्यूज़ है कि मलेशिया के सत्रहवें मोनार्क बने हैं सुल्तान इब्राहिम इब्नी सुल्तान इस्कंदर। अगली न्यूज़ है कि मॉरिशस में एक जन औषधि केंद्र जो है वो खोला गया है और ये पॉसिबल हो पाया है हमारे एक्सटर्नल मिनिस्टर एस जयशंकर के द्वारा। अगली न्यूज़ है कि Tata AIA life insurance company limited इसने जो है सिक्स्थ पोजीशन हासिल किया है हंड्रेड ग्लोबल कंपनीज़ के लिस्ट में, और ये जो रैंकिंग है वो global million dollar round table ranking है। तो इस रैंकिंग में जो टाटा की AIA life insurance company है इसने जो है छठा स्थान प्राप्त किया है। नेक्स्ट न्यूज़ है चाइना के द्वारा जो है कार्बन फाइबर से बना हुआ एक दुनिया का पहला पैसेंजर ट्रेन जो है वो स्टार्ट किया गया है और इसकी स्पीड जो है वो 140 किलोमीटर पर आवर है और इस ट्रेन का नाम है कैट्रोबो 1.0 या carbon star rapid transit metro train. Next news है कि उत्तराखंड जो है पहला ऐसा स्टेट बन गया है जिसने मॉनेटरी वैल्यू प्रोवाइड की है अपने नेचुरल रिसोर्सेज को, जैसे एयर, वाटर, फॉरेस्ट और सॉइल को। तो जैसे स्टेट की जीडीपी होती है या इंडिया की जीडीपी होती है, वैसे ही जीईपी जो है उत्तराखंड ने स्टार्ट किया है, जिसके अंतर्गत एयर, वाटर, फॉरेस्ट और सॉइल को जो है देखा जाएगा और उसके हिसाब से एक तरह का जो ग्रॉस इन्वायरमेंट प्रोडक्ट है वो उसका जो इंडेक्स है वो निकाला जाएगा। तो जीईपी इंडेक्स को देखते हुए कहा गया कि 2020 से 22 के बीच में जो है 0.9% इंक्रीज देखने को मिला है। तो recently union public service commission के चेयरमैन मनोज सोनी जी ने अपने पोस्ट से रिज़ाइन कर दिया है। तो ये मुद्दा आप सबको पता ही होगा।
नेक्स्ट है कि इंडिया जो है इनकम टैक्स डे सेलिब्रेट करता है या आयकर दिवस बोलते हैं इसको। जुलाई 24 को हर साल इनकम टैक्स डे सेलिब्रेट किया जाता है, क्योंकि 1860 को जो है जुलाई 24 1860 को पहली बार जो है इनकम टैक्स जो है लगाया गया था इंडिया में। नेक्स्ट न्यूज़ है स्मृति मंधाना जो है वो बन गई हैं इंडिया की highest run scorer in women's T twenty international cricket. अगली न्यूज़ है एनटीपीसी विद्युत व्यापार निगम लिमिटेड को द्वारा जो है दो ग्रीन चारकोल प्लांट सेटअप किए जाएंगे गुरुग्राम और फरीदाबाद में, और ये प्लांट म्यूनिसिपल वेस्ट को चारकोल में कन्वर्ट करेंगे या इसको ग्रीन कोल भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है एस्टोनिया के न्यू प्राइम मिनिस्टर जो हैं अपॉइंट किए गए हैं क्रिस्टीन माइकल। तो क्रिस्टीन माइकल जो हैं वो एस्टोनिया के नए प्राइम मिनिस्टर हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you and thanks for watching.